Hello friends, welcome to Sapna simple and easy cooking. आज हम बनाएंगे Ganesh Chaturthi special Modak. इसके लिए हमने लिया है सवा कप मैदा, एक कप सूखा नारियल पाउडर, आधा कप शक्कर, आप इसके बजाय गुड़ भी ले सकते हैं, दो चम्मच क्रश कैशू नट, एक चम्मच Charoli, एक चम्मच किशमिश, आधा चम्मच हरी इलायची पाउडर और मोदकों को तलने के लिए घी। आप तेल भी ले सकते हैं। सबसे पहले हम Modhak की कवरिंग बना लेंगे। मैदे में दो चम्मच मोयन डालेंगे और आधा छोटा चम्मच नमक डालकर आटे को अच्छी तरह से दो मिनट तक मिक्स करते रहेंगे। आटे में मोयन का प्रमाण चेक करने के लिए हम आटे के बॉल बनाकर भी देख सकते हैं। अभी आटे में थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर उसे गूंद लेंगे। ध्यान रहे आटा बहुत सख्त और बहुत नरम नहीं होना चाहिए। हमने आटा गूंद लिया है। अब इसे पंद्रह मिनट के लिए सेट होने के लिए रख देंगे। आप आटे को एयर टाइट बॉक्स में या प्लास्टिक रैप करके भी रख सकते हैं। अब हम Modhak की स्टफिंग तैयार कर लेंगे। पैन गरम हो गया है। एक चम्मच घी डालेंगे और Coconut powder डालकर तीन से चार मिनट के लिए धीमी आंच पर भून लेंगे। अब इसमें शक्कर डालकर दो मिनट के लिए धीमी आंच पर भून लेंगे। अब Modhak के स्टफिंग के मिक्सचर में मावे और इलायची पाउडर डालकर मिक्स कर लेंगे। मिक्सचर तैयार हो गया है, इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। पंद्रह मिनट के बाद आटा सेट हो गया है, इसे एक मिनट के लिए गूंद लेंगे। अब आटे के सेम साइज के पेड़े बना लेंगे। अब इसकी पतली पूरियां बेल लेंगे। जितनी ज़्यादा पतली पूरियां बेलेंगे उतने ही ज़्यादा Crispy Modak बनेंगे। सारी पूरियों को बेलकर हमें गीले कपड़े से ढककर रख देना है। ध्यान रहे पूरियां सूखनी नहीं चाहिए, नहीं तो Modhak तलते समय फूट जाएंगे। अब पूरी के बीच में मिक्सचर भरेंगे और पूरी के किनारों को पानी लगाकर उसे Modhak का आकार देंगे।
इस तरह से हमने सारे Modhak बना लिए हैं। अब हम इसे तल लेंगे। कढ़ाई में घी गर्म हो गया है। अब Modhak को सुनहरा रंग होने तक तल लेंगे। हमें मोदकों को धीमी आंच पर ही तलना है ताकि अंदर से वो पूरी तरह से पक जाए और बाहर से क्रिस्पी हो जाए। आपको ये स्वादिष्ट और क्रिस्पी Modhak की रेसिपी अच्छी लगे तो आप इसे ज़रूर बनाइए। Thank you.